Meen Rashi वालों का आने वाला दिन यानी कि 4 March 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 4 March 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है षष्ठी, नक्षत्र है विशाखा, पक्ष है कृष्ण पक्ष, दिन है गुरुवार। आज के दिन सूर्य उदय का समय है छः बज के तैंतालीस मिनट में। सूर्य अस्त का समय है छः बज के बाईस मिनट में। ऋतु है वसंत। आज का दिन काल है ग्यारह घंटे अड़तीस मिनट बावन सेकंड का। महीना है फाल्गुन। आज के दिन शुभ समय शुरू होता है बारह बज के दस मिनट पीएम से बारह बज के छप्पन मिनट पीएम तक। अशुभ काल शुरू होता है तीन बज के पंद्रह मिनट पीएम से चार बज के दो मिनट पीएम तक। राहु काल शुरू होता है दो बजे पीएम से तीन बज के सत्ताईस मिनट पीएम तक। दिशाशूल है दक्षिण दिशा की ओर। तो ये था aaj ka panchang. इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आने वाले समय में आपका आर्थिक जीवन, धन संपत्ति के मामलों में आपका समय कैसा बीतेगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप कहीं भी धन संपत्ति का निवेश करना चाहते हैं तो पैसों के निवेश के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके घर परिवार, आपके पारिवारिक जीवन की बात करें तो आने वाले समय में आपके घर का माहौल, आपके घर का वातावरण बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में आपके घर वालों का साथ, आपके घर वालों का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा।
मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। आने वाले समय में यदि आप अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से कोई भी वादा करना चाहते हैं, कोई भी प्रॉमिस करना चाहते हैं, तो वादा करने से पहले आपको ये पता करना होगा कि आप जो भी वादा करने वाले हैं, क्या उस वादे को पूरा करने में आप सक्षम हैं। अगर आप सक्षम हैं तो आप वादा करें, अन्यथा आने वाले समय में वादा करने से आपको बचना होगा, क्योंकि आपके आने वाले समय के लिए यह बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी एवं आवश्यक है। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक क्या है। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको करना क्या है, आपको सात बादाम लेना है एवं सात बादाम लेने के अलावा सात काली उड़द आपको भगवान शनि के मंदिर में चढ़ाना है। यदि आप ऐसा करते हैं, इस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली अंक है वन यानी कि एक। आपके लिए भाग्यशाली रंग है लाल और मैरून। तो यही था आपके आने वाले समय का Rashifal. तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय श्री गणेश कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।